नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का HPEXAMAFFAIRS में। आज जो है हम अपनी HP GK MCQ series में Administrative History of Himachal से रिलेटेड क्वेश्चंस करने वाले हैं और काफ़ी हाई लेवल के क्वेश्चन करेंगे, क्योंकि आप सभी को पता है HPPSC ने अपना लेवल जो है काफ़ी ज़्यादा हाई कर दिया है। अब वो एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछ रहा है जो बुकों में भी ढूंढने से नहीं मिल रहे। तो उसी पहल में जो है हमने HP GK की एक High Level MCQ series चलाई है, जिसमें मैं आपको 5000 क्वेश्चन कराने वाला हूँ Himachal GK के। तो आज हमारा Lecture 9 है, इससे पहले हम ऑलरेडी 8 Lecture कर चुके हैं। तो Topic Wise जो है पूरी Himachal GK को हम कवर कर रहे हैं। तो आज जो है Administrative History of Himachal के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखेंगे। इसमें क्वेश्चन कहाँ से रिलेटेड होंगे? हिमाचल प्रदेश अस्तित्व में आया 15 अप्रैल 1948 को, तो उसके आसपास के जो है यहाँ पर पीरियड से क्वेश्चन रहने वाले हैं। तो फर्स्ट देखिए match list 1 with list 2। तो ये थोड़ा ईजी सा डाला है पहला क्वेश्चन मैंने। यहाँ पर आपको जो है लिस्ट 1 को लिस्ट 2 से मिलाना है। तो यहाँ पर देखिए मर्जर ऑफ बिलासपुर, तो बिलासपुर का विलय, तो बिलासपुर का विलय कब हुआ? कब हुआ? 1954 में। हिमाचल प्रदेश अस्तित्व में आया 15 अप्रैल 1948 को। तब यहाँ पर जो है 4 डिस्ट्रिक्ट थी, पांचवी कौन बनती है? बिलासपुर बनती है। और 1960 में किन्नौर जो है 6th district बनती है। तो मर्जर ऑफ बिलासपुर, तो बिलासपुर तो 1954, 1 जुलाई 1954 को बिलासपुर जो है 5th district बनता है हिमाचल का। फिर बोला है फॉर्मेशन एज यूनियन टेरिटरी, तो हिमाचल जो है यूनियन टेरिटरी का बनता है, तो हिमाचल यूनियन टेरिटरी 1956 में बनता है। 1956 से 71 तक जो है यूनियन टेरिटरी रहता है हिमाचल प्रदेश। फिर उसके बाद जो है स्टेट का दर्जा मिल जाता है। नेक्स्ट बोल रहा है first ministry headed by Y S Parmar. तो वाई एस परमार कौन थे? हिमाचल प्रदेश के पहले चीफ मिनिस्टर थे। तो इनकी अध्यक्षता में पहले मंत्रालय कब, कौन से पीरियड में है? तो ये आपका जो है 24 मार्च 1952। तो इलेक्शन कब हुए हिमाचल में? 1951-52 में हुए थे और कांग्रेस की सरकार जीती थी और जो है वाई एस परमार पहले चीफ मिनिस्टर बनते हैं हिमाचल प्रदेश के। तो ईजी सा ही है, ये ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं था, इसमें आपको ऑप्शन ए जो है टिक करना था। तो merger of Bilaspur 1954, Himachal union territory 1956 में बनता है, first ministry headed by Y S Parmar 24 March 1952। तो थोड़े स्टार्टिंग में इजी क्वेश्चन डालें, अगर पहले ही डिफिकल्ट डाल दूंगा तो वीडियो ही नहीं देखते बच्चे कि हाँ ये कैसे क्वेश्चन डालें। तो थोड़े इजी डाल रहा हूँ, बाकी जो है आगे हम क्वेश्चन का लेवल हाई करेंगे। तो क्वेश्चन देखते जाइए कैसे कैसे जो है इस टॉपिक से बन सकते हैं। सेकेंड है Kinnaur become 6 district of Himachal Pradesh divided into which of the following was its sub division. तो किन्नौर हिमाचल प्रदेश का छठा जिला बना। हाँ जी, मैंने आपको अभी बोला हिमाचल प्रदेश का जो छठा जिला बना वो किन्नौर बना। कब बना? 1960 में बना। तब वहां पर जो है सब डिविजन्स थी, पूछा जा रही है इनमें से कौन कौन सी सब डिविजन्स थी किन्नौर में। निचार थी, कल्पा थी, पू थी या ऑल ऑफ द अबव था। तो सेकंड का राइट आंसर क्या है? सेकंड का जो राइट आंसर है वो है ऑल ऑफ द अबव। ये तीनों ही सब डिविजन्स थी किन्नौर में। तो किन्नौर जो है 6th district बनता है हिमाचल प्रदेश का। कब बनता है? डेट भी याद होनी चाहिए, 1 मई 1960 को। और कैसे बनता है ये भी पता होना चाहिए। जो महासू है उसकी चीनी तहसील को जो है अलग किया जाता है। रामपुर से जो है चौदह विलेजेस को अलग किया जाता है और उनको मिला के क्या बनता है, किन्नौर जो है बनाया जाता है, सिक्स डिस्ट्रिक्ट हिमाचल प्रदेश की। तो ऐसा नहीं कि डायरेक्ट यही क्वेश्चन आ जाएगा, आपको जो मैं एक्सप्लेनेशन यहाँ दे रहा हूँ इससे भी क्वेश्चन बन सकता है। पूछ लेंगे किन्नौर को जो है कैसे फॉर्म किया गया था, तो महासू से जो है चीनी तहसील को अलग किया गया और रामपुर के चौदह विलेजेस को मिलाकर जो है किन्नौर डिस्ट्रिक्ट की स्थापना की गई। तो सिक्स डिस्ट्रिक्ट बनती है हिमाचल प्रदेश के किन्नौर। और यहाँ पर जो है तीन सब डिवीजन होती है, कौन कौन सी, निचार हो गया, कल्पा हो गया और पू हो गया। तो ये भी आपने याद रखना है कितनी सब डिवीजन थी। निचार हो गया, निचार तहसील से जो है निचार सब डिवीजन बन गया, फिर कल्पा और सांगला तहसील से कल्पा सब डिवीजन बन गया। पू जो सब डिवीजन है वो कैसे बनता है, मूरंग और पू तहसील से और हंगरंग सब तहसील से। तो तीन यहाँ जो है सब डिवीजन थी जब किन्नौर जो है अस्तित्व में आया 1960 को। तो इसके लिए कोई अलग सा एरिया नहीं लिया गया, हिमाचल के एरिया को जो है यहाँ पर एकजुट करके, यानी महासू का थोड़ा एरिया लिया, थोड़ा रामपुर का लिया और उससे जो है किन्नौर को बना दिया गया है। तो याद रखना है महासू की चीनी तहसील और रामपुर के चौदह विलेजेस को मिला के जो है किन्नौर की स्थापना की गई। थर्ड देखिए, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स. अब यहाँ पर हमें जो है तीन स्टेटमेंट्स दे रखे हैं, हमें बताना है which of the above statement is are correct. तो वन बाय वन पढ़ लेंगे, हमें बताना है कौन सी स्टेटमेंट यहाँ पर ठीक है। Himachal Pradesh came into existence on 25 January 1948 with the merger of 26 Shimla hill states and 4 Punjab hill states. तो कहना चाहता है हिमाचल प्रदेश 25 जनवरी 1948 को 26 शिमला पहाड़ी राज्यों और 4 पंजाब पहाड़ी राज्यों के विलय से जो है अस्तित्व में आया। तो बताइए क्या ये स्टेटमेंट ठीक है या गलत है? तो ये स्टेटमेंट गलत है। मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में आपको बताया हिमाचल प्रदेश जो है अस्तित्व में कब आया, 15 अप्रैल 1948 को। तो यहाँ 1948 तो ठीक दिया मगर डेट गलत दे दिया है। तो 15 अप्रैल 1948 को जो है हिमाचल प्रदेश अस्तित्व में आया। तो यहाँ पर फर्स्ट स्टेटमेंट गलत है। सेकंड देखिए, the first chief commissioner was E Pendrell Moon. तो यहाँ कह रहे हैं फर्स्ट चीफ कमिश्नर कौन थे हिमाचल प्रदेश के, ई पेंड्रल मून। तो ये स्टेटमेंट भी गलत है। बच्चे बच्चे को पता है कौन है, एनसी मेहता। अब ऐसा आप क्वेश्चन तो कर रहे हो, अगर आपने जो है थ्योरी नहीं पढ़ी तो फायदा नहीं है, ठीक है। बुक को भी पढ़ना है, उसके बाद जो है क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है, तब जो है ज्यादा चीजें क्लियर होगी। अब देखिए बोला जा रहा है यहाँ पर फर्स्ट चीफ कमिश्नर कौन है, तो ये पता होना चाहिए एनसी मेहता, बहुत बेसिक सी चीज़ है ये। तो यहाँ पर ई पेंड्रल मून दिया, बल्कि ई पेंड्रल मून कौन थे, ये डिप्टी चीफ कमिश्नर थे। तो 1948 में जो है फर्स्ट चीफ कमिश्नर कौन होते हैं, एनसी मेहता, और डिप्टी चीफ कमिश्नर होते हैं ई पेंड्रल मून। यहाँ गलती कर दी कि बोला फर्स्ट चीफ कमिश्नर जो है ई पेंड्रल मून है, बल्कि वो एनसी मेहता थे। तो ये स्टेटमेंट जो है गलत है। थर्ड बोल रहा है the advisory council to the chief commissioner consisted of four erstwhile rulers, Chamba, Mandi, Baghat and Sirmaur. तो यहाँ कह रहे हैं जो चीफ कमिश्नर की एडवाइजरी काउंसिल थी, ठीक है, जो चीफ कमिश्नर को जो भी डेवलपमेंट है उसके लिए जो है एडवाइस करेगी, तो उसमें जो है चार रियासतों के जो है राजा भी शामिल थे, चंबा, मंडी, बगाट और सिरमौर। तो ये स्टेटमेंट भी जो है रॉन्ग है, यहाँ पर सिरमौर नहीं होगा, ठीक है, तीन ही रियासतों के जो है राजा उस एडवाइजरी काउंसिल में जो है शामिल थे, चंबा, मंडी और बगाट के, सिरमौर के जो है नहीं थे। तो यहाँ पर जो है तीनों की तीनों स्टेटमेंट गलत दी है। और हमसे पूछा which of the above statement is are correct, तो कोई भी स्टेटमेंट यहाँ ठीक नहीं है, यानी नन ऑफ द अबव के साथ जो है हम जाएंगे। अब देखिए एक्सप्लेनेशन साथ में दे रखिए, हिमाचल प्रदेश अस्तित्व में कब आया? 15 अप्रैल 1948 को। कैसे आया? 26 शिमला हिल स्टेट्स को और 4 पंजाब हिल स्टेट्स को मिला के जो है हिमाचल प्रदेश का गठन किया गया। फिर यहाँ बोल रहे हैं फर्स्ट चीफ कमिश्नर कौन है? एनसी मेहता है। और डिप्टी चीफ कमिश्नर कौन है? ई पेंडल मून। तो ये भी याद रखना है, डिप्टी चीफ कमिश्नर कौन थे? ई पेंडल मून थे। नेक्स्ट बोला जा रहा है जो चीफ कमिश्नर की एडवाइजरी काउंसिल थी उसमें 3 रियासतों के राजा थे, चंबा, मंडी और बगाट के जो है राजा शामिल थे। तो यहाँ पर एक्सप्लेनेशन आपको साथ में दे रखी है। बाकी अगर आप हिमाचल प्रदेश में किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो इस नंबर पर व्हाट्सएप करना seven zero one eight one eight six five six one पे। चाहे अलाइड हो, चाहे पटवारी हो, चाहे पुलिस हो, किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, यहाँ पर आपको स्टडी मटेरियल मिल जाएगा, टेस्ट सीरीज मिल जाएगी, ऑनलाइन कोचिंग लेनी होगी ऑनलाइन कोचिंग की डिटेल्स भी मिल जाएगी, रिकॉर्डेड कोर्सेज लेने होंगे, ऑनलाइन क्लासेस अटेम्प्ट नहीं कर सकते तो सारी जो है यहाँ पर आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। आपकी तैयारी को जो है बेस्ट बनाना है। अब जो भी नेक्स्ट रिक्रूटमेंट हिमाचल में आ रही है उसमें जो है आपको सिलेक्शन दिलाना एक ही हमारा जो है यहाँ पर मोटिव है। तो इस नंबर पर व्हाट्सएप करना, आपको जो है अच्छे अच्छे कोर्सेज मिलेंगे, वो भी अफोर्डेबल फीस के साथ। बाकी नीचे हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया है, वहाँ तो आपको फ्री स्टडी मटेरियल जो है मिलता ही रहता है। फोर्थ देखिए, which of the following leaders were representatives of people in the advisory council of the chief commissioner. तो कहना चाहता है निम्नलिखित में से कौन से नेता मुख्य आयुक्त की सलाहकार परिषद में लोगों के प्रतिनिधि थे? तो यहाँ पर जैसे मैंने आपको बताया रियासतें थी, ठीक है, 3 रियासतों के राजा जो थे एडवाइजरी काउंसिल में शामिल थे, जो चीफ कमिश्नर की एडवाइजरी काउंसिल थी। कौन कौन सी रियासत के? चंबा, मंडी, बगाट। वैसे ही जो है पीपल को रिप्रेजेंट करेंगे तो कुछ लोग और भी जो है यहाँ पर शामिल थे जो आम जनता को यहाँ रिप्रेजेंट कर रहे थे। तो यहाँ पर पूछा रहा है वो कौन थे? Swami Purnanand, Amrit Kaur, Bhagmal Sotha, all of the above. तो यहाँ पर राइट आंसर क्या है? यहाँ पर है स्वामी पूर्णानंद, ठीक है। स्वामी पूर्णानंद जो थे ये भी एडवाइजरी काउंसिल में जो है शामिल थे चीफ कमिश्नर की। अब यहाँ पर देखिए डिटेल में आपको यहाँ बता रखा है, जैसे एडवाइजरी काउंसिल थी, ठीक है, एडवाइजरी काउंसिल थी, उसमें जो है कोई भी एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क होगा, ठीक है, चीफ कमिश्नर द्वारा होना है तो उसमें जो है एडवाइस किया जाएगा जो भी लोग उसमें शामिल है। तो 3 रियासतों के जो है राजा थे, जैसे मंडी के, चंबा के, बगाट के, और साथ में यहाँ 6 रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ द पीपल थे, जैसे स्मृति लीलावती हो गया, डॉक्टर वाई एस परमार हो गया, मेहता अवतार चंद हो गया, स्वामी पूर्णानंद जो यहाँ क्वेश्चन में हमें दे रखा था, और श्री पदम देव, और यहाँ पर शिवलाल चंद दास, ठीक है, शिव चंद दास। तो यहाँ पर जो है ये सारे मेंबर्स थे, तो इनको भी याद रखना, डिफिकल्ट चीज़ है मगर याद करनी पड़ेगी। यहाँ पर 3 रियासतों के जो है राजा शामिल थे एडवाइजरी काउंसिल में चीफ कमिश्नर की। अब हिमाचल प्रदेश जो है आपको पता है चीफ कमिश्नर प्रोविंस रहा 1948 से, ठीक है, 1948 से 1951 तक। तो यहाँ पर 3 चीफ कमिश्नर भी रहे थे। तो चीफ कमिश्नर को जो है एडवाइस करने के लिए काउंसिल बनाई गई थी, उसमें 3 रियासतों के राजा थे, मंडी, चंबा और बगाड़, और 6 जो है लोग थे पीपल के रिप्रेजेंटेटिव थे, आम जनता के जो है यहाँ रिप्रेजेंटेटिव थे। लीलावती हो गई, श्रीमती लीला देव लीलावती, वाई एस परमार, मेहता अवतार चंद, स्वामी पूर्णानंद, श्री पद्मदेव, शिवचंद दास। तो इनके जो है नाम भी आपने यहाँ पर याद रखने हैं। फिर देखिए कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। अब आपको लग रहा होगा क्वेश्चन का लेवल थोड़ा अच्छा हो रहा है, ठीक है, तो अच्छा लेवल जो है यहाँ पर किया गया है, अच्छे लेवल के क्वेश्चन डाले गए हैं, क्योंकि एग्जाम में काफ़ी टफ लेवल के क्वेश्चन आ रहे हैं। अगर HPPSC का कोई एग्जाम दे रहे हो तो अब जो है पेपर वन क्लियर करना काफ़ी डिफिकल्ट हो गया है, तो आपको जो है यहाँ पर हाई लेवल की तैयारी करनी पड़ेगी। बाकी हमारे चैनल में HP GK MCQ series पहले से एक बन रखी है, उसमें जो है मैंने बुक्स वाले क्वेश्चन करा रखे हैं, जो दर्पण जोकड़ा हर एक बुक में जो है आपको मिल जाएंगे, वैसे क्वेश्चन भी करा रखे हैं। अब जो है हम हाई लेवल के क्वेश्चन इस सीरीज में कर रहे हैं। फिर देखिए, consider the following statements, which of the statement is are incorrect. तो यहाँ बताना है आपको गलत स्टेटमेंट कौन सी है। तो वन बाय वन जो है रीड कर लेते हैं। Solan constituent assembly took place from 26 to 28 of January with Raja Durga Singh as of Baghat as its chairman and Y S Parmar as vice chairman. तो यहाँ कह रहा है सोलन संविधान सभा 26 से 28 जनवरी तक हुई, जिसमें बगात के राजा दुर्गा सिंह इसके अध्यक्ष और वाई एस परमार उपाध्यक्ष बने। तो ये जो सोलन कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली हुई थी, हाँ जी, 26 से 28 जनवरी तक हुई थी। इसमें मेन क्या था, जो हिमाचल की रियासतें थी उन्हें एकजुट करना था, हिमाचल को जो है यहाँ पर इंडिपेंडेंट करना था, ठीक है, इंडिपेंडेंट जो है यहाँ गवर्नमेंट फॉर्म करनी थी। तो राजा जो थे वो मान नहीं रहे थे कि हम अपनी जो है रियासत ऐसे कैसे दे दे लोगों के हाथ में। तो यहाँ पर जो है इसके लिए ये सोलन कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली हुई थी। तो छब्बीस से अट्ठाईस जनवरी तक हुई थी। इसमें जो चेयरमैन थे वो बगाट के राजा दुर्गा सिंह ही थे, ठीक है, ये चीज़ यहाँ पर ठीक दी है। मगर यहाँ पर जो है वाइस चेयरमैन बोला गया, ये गलत है। वाई एस परमार जो है वाइस चेयरमैन नहीं थे, बल्कि ठाकुर सेन नेगी थे यहाँ पर। तो ठाकुर सेन नेगी जो है यहाँ वाइस चेयरमैन थे, जो ये सोलन कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली हुई है। सेकंड देखिए, popular leaders like Bhagmal Sotha, Padam Dev, Thakur Sen Negi attended the assembly. तो ये जो असेंबली हुई थी इसमें भगमल सौठा, पदम देव और सेन नेगी ने जो है हिस्सा लिया था। तो अभी तो आपको बोला मैंने ठाकुर सेन नेगी है, ये कौन थे, ये वाइस चेयरमैन थे सोलन कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के। तो इन्होंने तो पार्ट लिया है, भगमल सौठा ने भी लिया है, पदम देव ने जो है यहाँ पार्ट नहीं लिया है, ठीक है। जो वाई एस परमार थे और पदम देव थे उन्हें जो है इसे अटेम्प्ट, इसे ज्वाइन नहीं करने दिया गया था। किसके द्वारा, ठाकुर सेन नेगी द्वारा जो है ज्वाइन नहीं करने दिया गया था। फिर यहाँ पर देखिए, the organising secretary was Mahavir Singh. Sorry यहाँ थोड़ा गलत हो गया, जो ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी थे महावीर सिंह, उनके द्वारा जो है पदम देव और वाई एस परमार को जो है यहाँ पर शामिल नहीं होने दिया गया था। तो यहाँ ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी जो है महावीर सिंह ही थे। तो कुछ नई चीजें जो है पढ़ने को आपको यहाँ मिल रही है। यहाँ पर जो है पहली स्टेटमेंट और सेकंड स्टेटमेंट गलत है, थर्ड ठीक है, जो ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी थे सोलन कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के वो महावीर सिंह ही थे। तो यहाँ पर थर्ड जो है ठीक है, फर्स्ट सेकंड गलत है, यानी option C first second statement गलत है। अब यहाँ एक्सप्लेनेशन देख लो, एक्सप्लेनेशन में जो है अच्छे से आपको क्लियर करता हूँ। 26 से 28 जनवरी तक जो है सोलन कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली हुई थी। अब चेयरमैन कौन है, यहाँ पर चेयरमैन थे बगाट के राजा दुर्गा सिंह, और वाइस चेयरमैन याद रखना है ठाकुर सेन नेगी। जो ठाकुर सेन नेगी थे ये इसके वाइस चेयरमैन थे। यहाँ पर जो है popular leader like Bhagmal Sotha ने इसे ज्वाइन किया, ठाकुर सेन नेगी ने जो है इसे अटेंड किया, वाई एस परमार और पदमदेव जो है इसे ज्वाइन नहीं कर पाए क्योंकि इन्हें जो है अलाउ नहीं किया था इस असेंबली को ज्वाइन करने के लिए। किसके द्वारा, जो यहाँ के ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी थे महावीर सिंह, ठीक है, जो ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी महावीर सिंह थे उनके द्वारा जो है इन्हें ज्वाइन नहीं करने दिया गया था वाई एस परमार और पदमदेव को। तो कुछ नई चीज़ें जो है आपको पढ़ने को मिल रही होगी।
Consider the following statements. अब यहाँ पर तीन स्टेटमेंट्स दे रखी है, which of the above statement is are correct. तो यहाँ आपको बताना है कि कौन सी स्टेटमेंट जो है करेक्ट है। तो वन बाय वन जो है रीड करते हैं। After independence an independent government was set up in Theog with Surat Prakash as its chairman. तो हाँ जी, ये जो है एकदम सही दे रखा है। स्वतंत्रता के बाद थियोग में जो है एक स्वतंत्र सरकार की स्थापना की गई जिसके अध्यक्ष जो है सूरत प्रकाश थे। तो थियोग जो थी वो पहली रियासत मान सकते हो जो इंडिया में जो है मिली थी एक तरह से। तो इंडिया में जो मिली थी वो पहली थियोग ही थी, ठीक है। तो इंडिया जब अस्तित्व में आया, जैसे हम आज़ादी कब मिली हमें 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, तभी जो है थियोग भी इंडिपेंडेंट हो गया और उसने जो इंडियन कॉन्फेडरेशन थी उसे जो है ज्वाइन कर लिया। तो पहली रियासत थी जो यहाँ पर इंडिपेंडेंट गवर्नमेंट जो फॉर्म हुई थी, तो ये ठीक है। थियोग में जो है आफ्टर इंडिपेंडेंस जो है इंडिपेंडेंट गवर्नमेंट वो सेटअप हुई थी और यहाँ पर चेयरमैन को थे सूरत प्रकाश थे। सेकंड देखिए, Praja Mandals were integrated into the Himalayan hill states regional council at Tal session of A I S P C in 1946। तो ये ए I S P C क्या है? ये है all India state people conference. तो यहाँ पर देखिए प्रजामंडल, इतनी सारी प्रजामंडल थी हिमाचल प्रदेश में, जैसे कुनिहार प्रजामंडल होगी, हिमालय रियासती प्रजामंडल होगी। इनका काम क्या होता था, जो भी वहाँ के राजा थे, जहाँ भी फॉर्म हुई वहाँ के राजा को जो है इन पॉलिसीज़ को इन्होंने जो है रोकना है कि हाँ पॉलिसी होगी जिसमें जो है लोगों को दबाया जा रहा है, सप्रेस किया जा रहा है, ऑटोक्रेटिक पॉलिसीज़ है, तो उसके लिए जो है प्रजामंडल बनी। फिर इन्होंने जो है इंटीग्रेट किया गया प्रजामंडल को किसके साथ, Himalayan hill state regional council के साथ, ताकि एक ही जो है पूरी ये बन जाए। क्योंकि मेन तो मोटिव ये था कि पीपल को जो है यहाँ राइट मिले, जो यहाँ पर आम जनता रह रही है उनको सप्रेस ना किया जाए, चाहे ब्रिटिशर्स द्वारा हो चाहे वहाँ के राजा द्वारा हो। तो मेन मोटिव तो यही था। तो इनको जो है इंटीग्रेट किया था ताल सेशन में। तो ये चीज़ रॉन्ग दी है, ताल सेशन में नहीं, उदयपुर सेशन में हुआ था, ठीक है। 1946 में उदयपुर का सेशन हुआ था, उसमें जो है प्रजामंडल को इंटीग्रेट किया गया Himalayan hill state regional council के साथ। तो ये स्टेटमेंट जो है यहाँ रॉन्ग है, क्योंकि ताल सेशन में नहीं, ये उदयपुर सेशन में हुआ। थर्ड है, the office of the president of H S S R C was at Mandi and that of the general secretary at Shimla. तो जो प्रेसिडेंट था किसका, Himalayan hill state regional council का, उसका जो ऑफिस था वो मंडी में था, और जो जनरल सेक्रेटरी था उसका ऑफिस कहाँ था, शिमला में था। तो ये स्टेटमेंट ठीक है यहाँ पर, ठीक है। जो प्रेसिडेंट था Himalayan hill state regional council का, उसका जो ऑफिस था वो मंडी में था, और जो जनरल सेक्रेटरी था उसका जो है शिमला में था। तो फर्स्ट और थर्ड स्टेटमेंट यहाँ पर ठीक है और सेकंड यहाँ गलत है। तो हम कौन से ऑप्शन के साथ जाएंगे, ऑप्शन सी के साथ। फर्स्ट और थर्ड स्टेटमेंट यहाँ पर जो है ठीक दी गई है। अब एक्सप्लेनेशन देख लो, यहाँ पर एक्सप्लेनेशन क्या है। आफ्टर इंडिपेंडेंस जो है थियोग में एक इंडिपेंडेंट गवर्नमेंट सेटअप की गई, किसके अंडर, सूरत प्रकाश जो है उसके चेयरमैन थे, ठीक है। तो थियोग में जो है आफ्टर इंडिपेंडेंस यानी जब इंडिया आज़ाद हुआ ब्रिटिशर से 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में, तो उसके बाद जो है इंडिपेंडेंट गवर्नमेंट जो है थियोग में इस्टेब्लिश की गई और चेयरमैन कौन थे, सूरत प्रकाश थे। फिर प्रजामंडल जो है उन्हें इंटीग्रेट किया गया Himalayan hill state regional council के साथ। कब किया गया, उदयपुर सेशन, ठीक है। All India state people conference का जो उदयपुर सेशन था 1946 का, उसमें जो है इन्हें इंटीग्रेट किया गया। फिर बोला जा रहा है दो ऑफिस था president of H S S R C, ठीक है, Himalayan hill state regional council, उसका जो प्रेसिडेंट था उसका ऑफिस मंडी में था और जनरल सेक्रेटरी का जो था वो शिमला में था, ठीक है। तो यहाँ पर आपको प्रेसिडेंट और जो है जनरल सेक्रेटरी भी पता होना चाहिए कि कौन थे इनके। तो ये आगे वाले क्वेश्चंस में जो है क्लियर करूंगा मैं। जैसे कि सेवन देखिए, which of the following leaders were elected as president and general secretary of H H S R C. तो Himalayan hill state regional council के जो है यहाँ पूछा जा रहा है प्रेसिडेंट और जनरल सेक्रेटरी कौन थे 1947 में। तो 1947 में जो है पूछा जा रहा है अध्यक्ष और महासचिव कौन थे Himalayan hill state regional council के। तो सेवन्थ का राइट आंसर क्या है? सेवन्थ का जो राइट आंसर है वो है Y S Parmar and Padamdev. तो वाई एस परमार जो है प्रेसिडेंट थे और जनरल सेक्रेटरी कौन थे? पदमदेव थे 1947 में, ठीक है। उससे पहले अलग थे, 1947 यहाँ पर डेट भी पूछ ली गई, ये ईयर पूछ लिया गया है, तो ईयर के हिसाब से उस समय प्रेसिडेंट वाई एस परमार थे और पदमदेव जो है जनरल सेक्रेटरी थे। तो इंपॉर्टेंट है, याद रखना है, जो Himalayan hill state regional council है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसके आपको प्रेसिडेंट और जनरल सेक्रेटरी पता होने चाहिए। तो सबसे पहले यहाँ देखिए एग्जीक्यूटिव कमेटी जो है फॉर्म की गई थी उदयपुर में। इसमें जो है प्रेसिडेंट किसे बनाया गया था? स्वामी पूर्णानंद को जो है प्रेसिडेंट बनाया गया था Himalayan hill state regional council का। और पदमदेव तो थे वो क्या बने? वो जनरल सेक्रेटरी बने, ठीक है। पदमदेव जो थे वो जनरल सेक्रेटरी थे। बाद में 1947 में कौन इलेक्ट होते हैं Himachal hill state regional council के प्रेसिडेंट? वो वाई एस परमार होते हैं और जो पदमदेव थे वो जनरल सेक्रेटरी ही रहते हैं, ठीक है। तो पदमदेव के साथ कोई चेंज नहीं हुआ, ये पहले भी जनरल सेक्रेटरी थे, 1947 में भी यही रहे थे। और जब जो है Himalayan hill state regional council form हुई थी तब कौन थे? स्वामी पूर्णानंद थे। और 1947 में कौन बन जाते हैं? वाई एस परमार जो है बन जाते हैं president Himalayan hill state regional council को। और काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। एट्थ है, which of the following hill states set up responsible government in their states. तो यहाँ कह रहा है निम्न में से किस पहाड़ी राज्य ने अपने राज्यों में जिम्मेदार सरकार की स्थापना की थी। तो बताइए कौन से जो स्टेट्स थी वहां पर जो है एक रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट जो है फॉर्म की गई थी, जुब्बल, कोटी, बेजा। तो इसका राइट आंसर है ऑल ऑफ the above, ठीक है। ऑल ऑफ the above में जो है रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट जो है सेटअप की गई थी। तो जुब्बल में representative government was setup with Bhagmal Sotha as chief minister, ठीक है। तो यहाँ पर जो है जुब्बल में भी रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट जो है सेटअप की गई थी, कुनिहार में भी की गई थी, कोटी में भी की गई थी और बेजा में भी जो है की गई थी। तो यहाँ तीनों ही इसका राइट आंसर है। नाइन्थ है, on what date did the Indian Parliament pass the state of Himachal Pradesh act. तो भारतीय संसद ने हिमाचल प्रदेश राज्य अधिनियम किस तारीख को पारित किया गया? यानी हिमाचल प्रदेश जो है 1956 से 1971 तक क्या रहा था? यूनियन टेरिटरी रहा था। तो बाद में जो है यहाँ मांग की गई कि इसे जो है स्टेट बनाना चाहिए। तो पार्लियामेंट ने ये जो है लॉ का पास किया था 18 दिसंबर 1970 को। यानी पार्लियामेंट में जो है लॉ पास हो गया था, बिल जो है पास हो गया था जिसमें हिमाचल प्रदेश को जो है स्टेट बनाना था। कब? 18 दिसंबर 1970 को। और फिर आगे 25 जनवरी, ठीक है, 25 जनवरी 1971 को हिमाचल प्रदेश क्या बनता है? हिमाचल प्रदेश जो है स्टेट का दर्जा मिल जाता है। तो हिमाचल प्रदेश स्टेट का बनता है 25 जनवरी 1971 को। नाइन्थ का राइट आंसर, बिल का पास हुआ था स्टेट बनाने का 18 दिसंबर 1970 को। तो ये डेट भी आपने जो है याद रखनी है। और हिमाचल प्रदेश क्या बनता है? एटीन्थ स्टेट बनता है, ठीक है। तो इंडिया का जो है अठारहवां जो है स्टेट बनता है हिमाचल प्रदेश। कब? 25 जनवरी को। तो ये जो बिल था 18 दिसंबर 1970 को जो है पास हुआ था। टेंथ है यहाँ पर स्टेटमेंट्स दिया, आपको बताना है which of the above statement is are incorrect. तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट जो है आपको यहाँ पर फाइंड करनी है। तो पहली क्या देखिए, Mahatma Gandhi visited Shimla in the year 1921, 31, 39, 1945 और 1956। तो ये स्टेटमेंट जो है बिल्कुल ठीक है, ठीक है, याद रखना है आपने। जो ये स्टेटमेंट है बिल्कुल ठीक दे रखी है यहाँ पर कि महात्मा गांधी ने शिमला को विजिट कब किया, 1921 में भी किया है, 1931 में भी, 39 में भी, 45 में भी और 46 में। तो ये ईयर जो है अच्छे से याद रखना। पहली बार 1921 में किया था, तब जो है ये शांति कुटीर में रुके थे समर हिल में। तो ये भी कभी कभार पूछ लिया जाता है आपसे। सेकंड स्टेटमेंट देखिए, in 1945 he stayed at residence of Rajkumari Amrit Kaur. तो हाँ जी, ये स्टेटमेंट भी ठीक है। 1945 में जो है ये कहाँ रुके थे, राजकुमारी अमृत कौर का जो रेजिडेंस था वहाँ पर जो है ये रुके थे। थर्ड में बोल रहा है 1946 में ही स्टेड एट मोनर विले। तो यहाँ पर जो मोनर विले यही तो जो है रेजिडेंस है राजकुमारी अमृत कौर का। तो यहाँ तो ये 1945 में रुके थे, 1946 में जो है ये चैडविक में रुके थे। तो यहाँ पर जो है ये स्टेटमेंट आपकी गलत है, फर्स्ट और सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर ठीक दे रखी है। तो ऑप्शन बी पूछा था गलत कौन सी है, तो ऑप्शन सी यहाँ पर ठीक है, ऑप्शन बी के साथ जाएंगे। थर्ड जो स्टेटमेंट थी ये गलत है। अब यहाँ देखिए एक्सप्लेनेशन दे रखी है, महात्मा गांधी ने जो है कब शिमला विजिट किया, 1921, 31, 39, 45 और 46। 21 में बताया मैंने, 1921 में पहली बार जो है आए थे महात्मा गांधी जी शिमला। तो ये भी याद रखना है, ईयर पहली बार कब आए, 1921 में, तब शांति कुटीर जो है शिमला समर हिल में जो है ये रुके थे। 1945 में ये राजकुमारी अमृत कौर का रेजिडेंस है मैनोर विले, ठीक है, मैनोर विले, वहां पर जो है रुके थे। और 1946 में चैडविक में जो है ये रुके थे समर हिल में। तो यहाँ पर जो है एक्सप्लेनेशन भी साथ में देखिए। 11 देखिए, in 1946 AD who first asked for the creation of hill state. तो 1946 ईस्वी में किसने सर्वप्रथम पहाड़ी राज्य के निर्माण की बात की थी? तो इनका नाम याद रखना ठाकुर हजारा सिंह। तो पहली बार किसने बोला कि एक हिल स्टेट होनी चाहिए, ठीक है। तो 1946 में किसने मांग उठाई कि हिल स्टेट होनी चाहिए, पहाड़ी राज्य होना चाहिए, तो ये ठाकुर हजारा सिंह ने। इलेवंथ का राइट आंसर क्या है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। तो इनका नाम याद रखना ठाकुर हजारा सिंह। ट्वेल्थ है, which of the following was the first lieutenant governor of Himachal Pradesh. तो यहाँ पूछ रहा है पहला लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन था हिमाचल प्रदेश का। तो कौन था पहला lieutenant governor, M S Himmat Singh, यानी मेजर जनरल हिम्मत सिंह, ठीक है। तो इनका नाम भी आपने याद रखना है, मेजर जनरल हिम्मत सिंह, ये थे पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर हिमाचल प्रदेश के। अब कभी कभार गवर्नर पूछ लेते हैं, पहले गवर्नर कौन थे, पहले चीफ कमिश्नर कौन थे, पहले जो है यहाँ पर चीफ मिनिस्टर कौन थे, तो वो सब जो है आपको पता होना चाहिए। तो पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन थे, मेजर जनरल हिम्मत सिंह थे। पहले अगर मैं आपसे पूछूं गवर्नर कौन थे, तो एस चक्रवर्ती थे। अगर आपसे पूछूं पहले चीफ कमिश्नर कौन थे, तो एन सी मेहता थे। तो इनके नाम जो है पता होने चाहिए। ये इजी सी बात है, ये तो आपको बुक्स में भी मिल जाएगी। थर्टीन देखिए, which of the assembly of Himachal Pradesh. तो फर्स्ट सेक्रेटरी कौन थे, जो विधानसभा है उसके, तो हिमाचल प्रदेश के पहले सचिव कौन थे विधानसभा के, तो थर्टीन का राइट आंसर क्या है? थर्टीन का जो राइट आंसर है वो है एनसी नंदी। तो एनसी नंदी और एनसी मेहता में कंफ्यूज नहीं होना है। एनसी मेहता कहते हैं चीफ कमिश्नर थे। हिमाचल प्रदेश जो है 1948 से 1951 तक चीफ कमिश्नर प्रोविंस रहा था। तो यहाँ तीन जो है चीफ कमिश्नर रहे थे। तो पहले कौन थे? एनसी मेहता। और यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा है पहले जो है विधानसभा के सचिव कौन थे, तो वो एनसी नंदी थे। ठीक है, पहले विधानसभा के सचिव कौन थे? एनसी नंदी थे। थर्टीन का राइट आंसर ऑप्शन सी है। फोर्टीन है which of the following was the first and only chairman of territorial council of Himachal Pradesh. तो निम्न में से कौन से हिमाचल प्रदेश के जो है एक लौते जो थे चेयरमैन थे टेरिटोरियल काउंसिल के, पहले भी थे और एक लौते ही थे। तो कौन थे वो? वो थे ठाकुर करम सिंह। ठीक है, ठाकुर करम सिंह मंडी के थे। तो ये जो है एक लौते चेयरमैन थे टेरिटोरियल काउंसिल के। टेरिटोरियल काउंसिल कब बनी हिमाचल में? 1957 से लेके 1963 तक। तो 1963 तक जो है टेरिटोरियल काउंसिल रही थी हिमाचल प्रदेश में। अब ये भी चीज़ें काफ़ी डीप है, जब आप थ्योरी पढ़ोगे तभी पता लगेगा। जैसे हिमाचल प्रदेश को 1956 में जो है यूनियन टेरिटरी बनाया गया, तो यूनियन टेरिटरी में तो होता नहीं कि लोगों के रिप्रेजेंटेटिव होंगे, यानी लोगों द्वारा चुनाए चुने गए लोग होंगे, जैसे इलेक्शन होंगे। तो यहाँ पर जो है एक आपका क्या बना दिया गया था, बाद में टेरिटोरियल काउंसिल बना दी गई थी कि हाँ यहाँ चेयरमैन होंगे और जो भी डेवलपमेंट वर्क होंगे यही करेंगे। मगर बाद में जाके लोग इसकी आपत्ति करते हैं कि हमारे द्वारा जो है लोग चुने नहीं गए हैं और ये जो है अच्छे से हमारी डिमांड नहीं सुन रहे, तो बाद में जाके जो है टेरिटोरियल काउंसिल को ख़त्म कर दिया जाता है। तो 1957 से 63 तक जो है टेरिटोरियल काउंसिल रहती है हिमाचल में, और एक जो लौते इसके चेयरमैन थे वो ठाकुर करम सिंह थे। तो ये थ्योरी है, जब आप बुक पढ़ोगे तभी ये चीज़ें क्लियर होगी। अब यहाँ पर लिस्ट वन को लिस्ट टू के साथ मिलाना है, यहाँ पर नाम देखें और उनको जो है क्या टाइटल मिला था, तो टाइटल आपको पता होना चाहिए। जैसे 15 का मेजर मेहरचंद, ठीक है, मेजर मेहरचंद है, इन्हें क्या टा, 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 टाइटल मिला था? सरदारे जंग। ठीक है, मेजर मेहरचंद को जो टाइटल मिला था सरदारे जंग का जो है टाइटल मिला था। कैप्टन बख्शी प्रताप सिंह को तगमय शत्रुनाश, ठीक है, तगमय शत्रुनाश का जो है टाइटल मिला था। श्री हरि सिंह को, श्री हरि सिंह को क्या मिला? शेर हिंद का जो है टाइटल मिला था। तो 15 का राइट आंसर ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर है। तो 15 का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन ए है। अब मैं बताना भूल गया, जो इस लेक्चर की PDF थी वो डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, तो उसको अटेम्प्ट करते आप और आप जो है खुद चेक करते हैं आपके कितने क्वेश्चन ठीक होते हैं इस वीडियो को देख के। तो आप जितने भी लेक्चर होंगे उसमें जो है क्वेश्चन की PDF मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, पहले खुद अटेम्प्ट करना, उसके बाद जो है वीडियो को देखना और फिर चेक करना कि आप कितने क्वेश्चन जो है ठीक कर पा रहे थे। अब तो वीडियो फिनिश हो गई है, मगर जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है PDF का, उसमें सारे क्वेश्चन जो है ये दे रखे हैं खुद अटेम्प्ट करने के लिए। अब जितनी भी नेक्स्ट वीडियो आएगी वहाँ पर आप देखना डिस्क्रिप्शन में आपको PDF पहले मिल जाएगी, उनको जो है अटेम्प्ट करना, फिर वीडियो को देखना और अपने आंसर चेक करना कितने आंसर जो है आप ठीक कर पा रहे हो। तो HP GK की एक High Level MCQ series चलाइए, 5000 क्वेश्चन जो है करने वाले हैं और सारे Topic Wise करेंगे। आज नाइन्थ लेक्चर था, फिर टेंथ आएगा, इलेवंथ आएगा, ऐसे जो है लेक्चर आएंगे। और नीचे हमारे चैनल में, अगर चैनल में आप विजिट करोगे वहाँ पर प्लेलिस्ट भी बनी है HP GK High Level MCQ series की, तो उसे भी जो है चेकआउट करना, वहाँ सारे लेक्चर जो है आपको मिल जाएंगे।